अस्सलाम वालेकुम dear student, first year mathematics exercise 10.3 हमने आपको 10.1 पढ़ाई है, अभी 10.2 स्किप की हुई है क्योंकि आप जो है वो 10.3 एक्सरसाइज, ठीक है, 10.3 10.2 हम आपको इंशाल्लाह 10.3 ख़त्म करने के बाद, 10.4 ख़त्म करने के बाद आपकी trigonometry से दोस्ती हो जाएगी। आप जो है फिर आपको 10.2 जो इसमें कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हो रहे हैं वो हम आपको करा देंगे। आइए बेटा, इसमें हम आपको पढ़ा रहे थे डबल एंगल फार्मूले से मुतालिक क्वेश्चन। डबल एंगल फार्मूला हमने यहाँ पे लिख के रखा हुआ है, याद है आपको? ये डबल एंगल फार्मूला है। Sine two theta, two sine theta cos theta होता है। कॉस टू थीटा, इसके तीन फार्मूले हैं, cos square minus sine square one minus two sine square या two cos square minus one. अब तक हमने ज़्यादातर पहला वाला फार्मूला इस्तेमाल किया। टेन का भी डबल एंगल फार्मूला होता है, two tan theta one minus tan square theta. इन फार्मूलों को याद भी रखेंगे, एमसीक्यू में ही पूछे भी जाते हैं। अब आए यहाँ पर इसके प्रूफ की तरफ हम बढ़ते हैं। Question number 12, इसमें लेफ्ट हैंड साइड बड़ी है, लेफ्ट हैंड साइड को हम सॉल्व कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास आ गई, ये लिखा हुआ है sine theta cos two theta, sorry sine theta और साइन टू थीटा लिखा हुआ है। Sine theta sine two theta है ये, divided by one plus cos theta plus of cos rest cos two theta है। हमें जो प्रूफ करना है टेन थीटा प्रूफ करना है, सिंगल एंगल में प्रूफ करना है, तो ये टू थीटा टू थीटा ख़त्म करना होगा, डबल एंगल को यहाँ से ख़त्म करना होगा। डबल एंगल के फार्मूले हमारे पास मौजूद हैं। साइन टू थीटा का तो एक ही फार्मूला है तमाम केसेस में, साइन टू थीटा का एक ही फार्मूला है ऑल केसेस। क्या फार्मूला है? टू बाहर sine theta cos theta. Cos two theta के हमारे पास एक नहीं, दो नहीं, तीन फार्मूले हैं। चले आप एक बता दें, cos square theta minus sine square theta एक फार्मूला है। कॉस को वन कर दें तो minus two sine square theta एक फार्मूला है। साइन स्क्वायर थीटा को वन कर दें तो साइन स्क्वायर थीटा को अगर हम साइन स्क्वायर थीटा को अगर हम वन कर दें तो ये टू कॉस स्क्वायर थीटा है। तो यहाँ पर हम कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करेंगे? पहला वाला formula sine theta, sine two theta में तो एक ही रिजल्ट है, two sine theta cos theta.
divided by one plus cos two cos theta. इस कॉस टू थीटा की जगह क्या लिखें? आप कुछ भी रिप्लेस कर दें जवाब आ तो जाएगा, लेकिन शॉर्ट तरीका क्या है? शॉर्ट तरीका बोलो आप, ये बताइए आपको प्रूफ क्या करना है? Tan theta. Tan theta क्या होता है? टेन थीटा रेशो का नाम है, कई मरतबा पूछ चुके आपसे। बेटा बताएं टेन थीटा की वैल्यू क्या है? Sine theta upon cos theta है, sine theta upon cos theta है। तो आप जो है डिनोमिनेटर में क्या लाना चाहते हैं? Cos theta. तो कॉस टू थीटा की जगह ऐसा फार्मूला लिखें जो मुकम्मल कॉस थीटा में हो। पहला कॉस टू थीटा का एक फार्मूला ये लिखा हुआ, एक फार्मूला ये है, एक फार्मूला ये है। अच्छा, मुझे प्रूफ करना है टेन थीटा। टेन थीटा का मतलब sine theta upon cos theta. नीचे जो है कॉस टू थीटा इंतज़ार कर रहा है, कौन सा पुट करूं मैं? तीन फार्मूले में से कोई एक फार्मूला पुट कर सकता हूं। चूँकि मुझे नीचे कॉस थीटा चाहिए तो मैं एक ऐसा फार्मूला लिखूंगा जो मुकम्मल तौर पे कॉस में लिखा होगा, वो ये है two cos square theta minus one. ये ज़्यादा सूट करेगा, two cos square theta minus one, ताकि मुकम्मल जवाब डिनोमिनेटर में मुझे कॉस में हासिल हो जाए। बच्चों sine theta, two sine theta cos theta, sine theta common ले लें। साइन थीटा कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा वन, साइन थीटा कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा? टू कॉस थीटा बच जाएगा। ठीक है, ये रहेगा one plus cos theta plus का two cos square theta minus one, plus one minus one cancel हो जाएगा। ऊपर आपको क्या मिलेगा? साइन थीटा आपने कॉमन ले रखा है, ऊपर तो कोई काम मैं नहीं कर रहा, ऊपर काम ऑलरेडी हो चुका है। अब डिनोमिनेटर की बारी है, plus one minus one cancel, ये दो टर्म बच जाएंगी, इनमें से कॉमन आ जाएगा cos theta, cos theta common आके वन बचेगा, एक कॉस थीटा कॉमन आ गया टू कॉस थीटा, क्या होगा? बहुत सारे काम हो जाएंगे। One plus cos two theta और one plus cos two theta बच्चों कैंसिल हो जाएगा one plus cos two theta से, क्या बचेगा आपके पास? Sine theta upon cos theta बच जाएगा। बेटा sine theta upon cos theta well known formula है, इसको टेन थीटा का नाम देते हैं, और यही क्या है आपके पास? राइट हैंड साइड है। लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट लिया, राइट हैंड साइड आ गई बात, और इसी बात को हमें प्रूफ करना था। आ रही बात समझ में? तो एक और सवाल देखते हैं इसमें।
ये भी इसी पैटर्न का क्वेश्चन है। Theta by two half angle से मुतालिक बात की जा रही है। प्रूफ करना है वो साइड जो बड़ी हो, जहाँ काम करने के ज़्यादा मौके हों, फार्मूला वगैरह अप्लाई कर सकते हों बच्चों, वो साइड सेलेक्ट कर लें। लेफ्ट हैंड साइड आप ले लें tangent theta by two plus cot theta by two, divide कर देंगे cot theta by two minus tangent theta by two. हम बार बार पढ़ा चुके हैं आपको टेन थीटा किसके बराबर है, sine theta upon cos theta के, शाबाश। और बेटा बता सकते हैं कॉट थीटा किसके बराबर है, cos theta upon sine theta के बराबर है। आप कहेंगे सर यहाँ तो थीटा बाई टू है, no problem. Tan theta by two क्या बन जाएगा, sine theta by two cos theta by two, और कॉट थीटा बाई टू क्या बन जाएगा, कॉस अपॉन साइन बन जाएगा। तो यहाँ पे हम इस तरह से सिंप्लीफाई करें, टेन की जगह हम लिख देंगे sine theta by two upon cos theta by two आ जाएगा, प्लस साइन के साथ कॉट की जगह क्या लिखेंगे, cos theta by two sine theta by two आ जाएगा। कॉट की जगह आ जाओ भाई cos theta by two sine theta by two, tan की जगह sine theta by two cos theta by two. अब इतना बड़ा एक्सप्रेशन आ गया, नो प्रॉब्लम, हिम्मत करें, पहले ऊपर टारगेट करें, फ्रैक्शन फॉर्म है, एलसीएम ले लें, दोनों का ताल्लुक मुख्तलिफ है, प्रोडक्ट फॉर्म आ जाएगी cos theta by two sine theta by two, ये वाला कॉस ये वाला कॉस कैंसिल, साइन यहाँ जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा sine square theta by two और ये cos square theta by two. Denominator की हम बात करेंगे, एलसीएम ले लिया जाए sine theta by two cos theta by two, ये वाला साइन साइन कैंसिल हो जाएगा, cos square theta by two minus sine square theta by two. तो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है लेकिन ख्याल कीजिएगा बेटा। अब बताइए क्या होगा, नीचे cos theta sine theta divide हो रहा है, ये भी cos theta sine theta divide हो रहा है, तो साइन से ये साइन कैंसिल हुआ, कॉस से ये कॉस कैंसिल हुआ, और ऊपर आया आपके पास बचा आपके पास sine square theta by two cos square theta by two, नीचे आया आपके पास cos square theta by two minus sine square theta by two.
ऊपर जो है cos square theta plus sine square theta, ये किसके बराबर होता है? One, no doubt. Cos square theta sine square theta उनके बराबर। Cos square theta by two sine square theta by two या cos square theta sine square theta cos two theta के इक्वल होता है, है ना। कॉस स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा हो साइन स्क्वायर थीटा हो तो ये इसके बराबर होता है हमारे पास। कॉस स्क्वायर थीटा हो साइन स्क्वायर थीटा हो तो ये बराबर है cos two theta, double angle होता है तो therefore cos square theta by two sine square theta by two, इस एंगल का दुगना एंगल होगा, थीटा बाई टू का दुगना एंगल मतलब थीटा हो जाएगा। किसी भी एंगल का दुगना करना हो, थीटा बाई टू का दुगना एंगल टू से मल्टीप्लाई कर दें तो जवाब आ जाएगा थीटा। थीटा का दुगना angle two theta, theta by two theta by two का दुगना एंगल थीटा। तो बच्चों तैयार हो जाओ, साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर की जगह one, cos square theta by two minus sine square theta by two, theta double angle formula, theta by two का डबल एंगल थीटा हो जाएगा। ओहो, वन अपॉन कॉस थीटा, बड़े दिनों बाद आइए, one upon sine theta, one upon cos theta, one upon tan theta, they are reciprocal. याद करो, one upon sine theta cosec theta, one upon cos theta secant theta, one upon tan theta cot theta. यहाँ क्या लिखा हुआ है? वन अपॉन सेक थीटा, तो ये sec, one upon cos theta sec theta आ जाएगा। बच्चों यही हमारे पास right hand side, left hand side से स्टार्ट लिया, राइट हैंड साइड आ गई। यही बात हमें प्रूफ करनी थी। तो डबल एंगल का सिलसिला अब यहाँ ख़त्म हो जाता है। अब हम नया टॉपिक आपको कराते हैं। इस टॉपिक का नाम है स्प्लिट द एंगल। स्प्लिट माने ब्रेक कर देना, तोड़ देना। अब किसमें स्प्लिट करेंगे? बड़े बड़े एंगल हमारे पास आएंगे, सही। एक एंगल आएगा, मैं आपको तरीका बताता हूँ। रिकमेंड करते हैं हम इन फार्मूलों को कि अगर आपके पास एक बड़ा एंगल फोर थीटा आया, ये हम रिकमेंड करते हैं, हम आपसे गुजारिश करते हैं कि बड़े एंगल को इन एंगल से में ब्रेक करें। फोर थीटा बड़ा एंगल है, इसको टू थीटा टू थीटा में ब्रेक कर दिया जाए। थ्री थीटा आ जाए, इसे ब्रेक कर दें, टू थीटा थीटा में ब्रेक कर दें। टू थीटा को अगर स्प्लिट करना पड़े तो थीटा प्लस थीटा में ब्रेक कर दें। थीटा को स्प्लिट करना पड़े तो theta by two theta by two में स्प्लिट कर दें। तो ये हमने रिकमेंड किया, आपको मशवरा दिया कि इतने बड़े एंगल को आप इस तरह से प्रूव करेंगे। ये क्वेश्चन है हमारे पास, QUESTION NO 6 है exercise 10.3 का। बच्चों साइन फोर थीटा इसके बराबर है। अब ये राइट हैंड साइड बड़ी है लेकिन यहाँ एंगल बड़ा है, तो जब कभी एंगल ग्रेटर हो तो आपने ग्रेटर एंगल वाली साइड लेनी है। लेफ्ट हैंड साइड लेंगे साइन फोर थीटा को। अब इस बड़े एंगल का क्या करें, इसे स्प्लिट करें, तोड़ दें। फोर थीटा को कैसे तोड़ें, हमने मशवरा दिया टू थीटा टू थीटा में, साइन टू थीटा टू थीटा में आप इसको ब्रेक कर दें। चलें ब्रेक कर दिया। अब क्या करें, दो एंगल आपस में क्या हो रहे हैं बताओ, ऐड हो रहे हैं। हमने आपको पढ़ाया, बहुत पढ़ाया, साइन अल्फा प्लस बीटा। बच्चों ये बराबर है sine alpha cos beta, plus है तो plus cos alpha sine beta, याद है आपको ये? तो इसको हम जो है वो अप्लाई करेंगे। क्या लिखेंगे बताइए, sine two theta cos two theta, sine cos आ गया, प्लस है तो प्लस, अब रिवर्स कर देंगे, cos two theta sine two theta replace कर देंगे। देखो यहाँ पर ये आ गया sine two theta cos two theta, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। क्या इसको मैं अरेंज करके लिख सकता हूँ, sine two theta cos two theta, आप कहें बिल्कुल सर लिख सकते हैं आप। बस एंड होता है क्वेश्चन। बेटा ये क्वेश्चन ऐसा है जैसा हम कहो एक्स वाई, एक्स वाई याद है, एक्स वाई में जब एक्स वाई को ऐड किया तो जवाब क्या आया, कोफिशिएंट ऐड हो गया टू एक्स वाई। तो साइन कॉस साइन कॉस को ऐड करेंगे तो कोफिशिएंट ऐड हो जाएंगे, two sine two theta cos two theta, ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड आ गई, two sine two theta cos theta. क्या यही प्रूफ करना था? हम्म, थोड़ा थोड़ा तो है। कॉस थीटा ये लिखा हुआ है, कॉस टू थीटा ये लिखा हुआ है, तो कॉस टू थीटा से लड़ाई ना करें। साइन टू थीटा मुझे नहीं चाहिए, साइन टू थीटा यहाँ पे साइन टू थीटा नहीं लिखा हुआ। अब साइन टू थीटा का क्या करें, इसकी कीमत दे दें। Sine two theta double angle है, चलें भाई दोबारा डबल एंगल आ गया, क्या फार्मूला है, two sine theta cos theta के बराबर है, तो बच्चों ये टू रहेगा। साइन टू थीटा की जगह हम लिखेंगे two sine theta cos theta replace कर देंगे, ये वाला कॉस टू थीटा रहेगा। अब ये सब टर्म मल्टीप्लाई हो रही हैं, टू टू से मल्टीप्लाई हुआ four sine theta cos theta, ये वाला कॉस टू थीटा अपनी जगह रहेगा। और अब हम कह सकते हैं ये राइट हैंड साइड आ गई, लेफ्ट हैंड साइड से लिया और राइट हैंड साइड प्रूव हो गई। बेटा आ रही है बात समझ में आपकी ये? अच्छा अब आइए एक सवाल हम करते हैं, प्रूव that आप कहेंगे सर ये फार्मूला बहुत इस्तेमाल किया, साइन टू थीटा का फार्मूला क्या इस्तेमाल किया, two sine theta cos theta. चले आज प्रूफ ही कर देते हैं ये होता, ये कैसे प्रूफ हुआ। तो अभी जो हमने आपको हेल्प की है उसी, उसी तरह सॉल्व होगा ये। ये टू थीटा बड़ा एंगल है, इस बड़े एंगल को चले हम ये लिख लेते हैं, साइन टू थीटा है, टू थीटा बड़ा एंगल है, इसको स्प्लिट कर देते हैं। टू थीटा के लिए हम क्या स्प्लिट कर सकते हैं, थीटा प्लस थीटा पुट कर सकते हैं। आप left hand side right hand side से भी कर सकते हैं इस तरह। तो मैंने इसको ऐसे ही ले लिया, थीटा प्लस थीटा में ले लिया। अब बताइए यहाँ पे फार्मूला अप्लाई करेंगे, सम का फार्मूला क्या होता है, sine theta cos theta, plus है तो प्लस, साइन कॉस, अब cos sine, cos theta sine theta लिखेंगे। ये दोनों टर्म मल्टीप्लाई हो रही हैं, रिवर्स करके लिख सकते हैं, एक्स वाई को वाई एक्स लिख सकते हैं, sine theta cos theta plus इसे क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा कॉस थीटा लिख सकते हैं। अब बताइए sine theta cos theta, sine theta cos theta add होगा, कोफिशिएंट ऐड होंगे, two sine theta cos theta आ जाएगा, और यही क्या है हमारे पास राइट हैंड साइड है। ये बात प्रूफ हो गई कि साइन टू थीटा हमेशा इक्वल आता है two sine theta two cos theta. कैसे आता है यहाँ मैंने प्रूफ भी करा दिया। इस बेस पर जो है एक लास्ट क्वेश्चन और करते हैं बच्चों। देखो हमारा टॉपिक चल रहा है स्प्लिट द एंगल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सेस क्वेश्चन है, कई मर्तबा पेपर में आया, ठीक है, इसका आप ख्याल रखिएगा। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन भी होगा। कॉस फोर थीटा इक्वल है एट कॉस की power four theta minus cos theta. Cos four theta high coefficient के साथ हायर एंगल है। प्रूफ करना है, दो बातों का ख्याल रखना है। यह एक्सप्रेशन मुकम्मल कॉस थीटा कॉस थीटा में आ रहा है और थीटा थीटा में आ रहा है, तो फोर थीटा को ब्रेक करना है थीटा में। प्रूफ करने के लिए हम लेफ्ट हैंड साइड सेलेक्ट करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं, ताकि लेफ्ट हैंड साइड हमने सेलेक्ट कर ली कॉस फोर थीटा। अच्छा, ये सेलेक्ट तो कर ली, अब इस फोर थीटा का क्या करेंगे, आपको रिकमेंड किया इसको ब्रेक कर दें। किस में ब्रेक कर दें, two theta plus two theta में ब्रेक कर दें। आप ब्रेक कर दिया, चलें two theta two theta sum है तो फार्मूला अप्लाई कर देंगे। याद करो बेटा कॉस अल्फा प्लस बीटा का फार्मूला आपने क्या पढ़ रखा है, शाबाश, आसान सा फार्मूला होता है cos alpha cos beta, plus है तो minus sine alpha sine beta, ये फार्मूला हमारे पास है, इसको अप्लाई करते हैं।
यहाँ अल्फ़ा भी टू थीटा बीटा भी टू थीटा है तो बच्चों बन जाएगा कॉस टू थीटा, हमारे पास कॉस टू थीटा और कॉस टू थीटा प्लस है तो minus sine two theta sine two theta है। अच्छा, आपने कहा x को जब हम दोबारा x से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो बराबर होता है एक्स स्क्वायर। तो बेटा cos two theta cos two theta cos two theta का whole square, sine two theta sine two theta sine two theta का होल स्क्वायर, ये रिजल्ट आ गया हमारे पास। क्या यही प्रूफ करना है हमें? नहीं, प्रूफ जो करना है वो नंबर वन सिंगल एंगल लाना है, थीटा थीटा। प्रूफ जो करना है वो मुकम्मल कॉस में करना है, तो साइन टू थीटा को रिप्लेस करना है, कॉस टू थीटा को रिप्लेस करना है। साइन टू थीटा के लिए तो हमारे पास एक ही फार्मूला अवेलेबल है, टू बाहर sine theta into cos theta. Cos two theta के लिए एक फैमिली मौजूद है हमारे पास, cos square theta minus sine square theta, cos की जगह one two sine square theta, sine की जगह one two cos square theta, ये फैमिली मौजूद है। इस फैमिली में से कोई एक रिजल्ट को पिक करेंगे। अब कौन सा रिजल्ट लें, क्या प्रूफ करना है कॉस, तो ऐसा रिजल्ट ले लिया जाए जो मुकम्मल तौर पर कॉस में लिखा हुआ हो। वो क्या है? वो है two cos, cos two theta, two cos square theta minus one. तो बच्चों यहाँ पे two cos square theta, theta लिखें, two cos square theta minus one, double angle का फार्मूला, कॉस टू थीटा का formula two cos square theta minus one minus sine के डबल एंगल का formula two sine theta cos theta का होल स्क्वायर आ जाएगा। ये वाला स्क्वायर अपनी जगह रहेगा। स्क्वायर के अंदर दो टर्म सब्ट्रैक्ट हो रही हों या ऐड हो रही हों, formula a square minus two a b plus का बी स्क्वायर, ये फार्मूला अप्लाई करेंगे टू, सही बात ये, इस स्क्वायर को अप्लाई करेंगे, बांट देंगे सबकी जगह, तो बस एंडिंग पर है, स्क्वायर बांट देंगे, वन का स्क्वायर वन रहेगा, ठीक है। ये रहेगा माइनस का four sine square theta cos square theta, ये हमारे पास राइट हैंड साइड है। अच्छा, अब हम प्रूफ की तरफ बढ़ रहे हैं, हमें प्रूफ करना है कॉस की पावर, कॉस लिखा हुआ है, कॉस लिखा हुआ है, इस साइन स्क्वायर को हमें यहाँ से रिमूव करना है। ऊपर कहीं साइन नहीं है, साइन नहीं है तो साइन स्क्वायर थीटा को रिप्लेस किया जा सकता है। आपको पढ़ाया था मैंने पीछे, sine square theta cos square को रिप्लेस किया जा सकता है। असल फार्मूला क्या है, sine square theta plus cos square theta, ये किसके बराबर होता है, वन, है ना, sine square plus cos square one. यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा निकालो, आप कहें सर कॉस को शिफ्ट कर दें, one minus cos square theta होता है। कॉस स्क्वायर को निकालना पड़े तो one minus sine square theta होता है, हमने प्रीवियस एक्सरसाइज में किया भी। तो बच्चों यहाँ पे बी केयरफुल, ये आ जाएगा प्लस वन माइनस फोर, इस साइन स्क्वायर की वैल्यू रिप्लेस कर देंगे हम। साइन स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, one minus cos square theta, four cos raise to power four theta, four cos square theta plus one. अब ये जो one minus cos square theta है बच्चों की सैंडविच बना, क्या मतलब कि यहाँ से फोर मल्टीप्लाई होता है, यहाँ से कॉस मल्टीप्लाई होता है, पहले कॉस को मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये आ जाएगा cos square theta cos raise to power four theta, ये रहेगा four cos four theta, four cos square theta plus one, इसको शामिल करेंगे माइनस का four cos square theta, minus minus plus four cos की पावर फोर थीटा। अब ढूंढेंगे लाइक टर्म, एक जैसी टर्म, कॉस की पावर फोर थीटा, कॉस की पावर फोर थीटा, ये एक जैसी टर्म है। कोफिशिएंट ऐड करेंगे, फोर और फोर ऐड हो गया, eight cos raise to power four theta, cos square theta, cos square theta, ये भी लाइक टर्म है। कोफिशिएंट ऐड करेंगे तो बेटा ये आ जाएगा माइनस का एट कॉस स्क्वायर थीटा आ जाएगा प्लस का वन, और यही क्या है इसकी राइट हैंड साइड, स्टार्ट ली थी लेफ्ट हैंड साइड से, ये बात प्रूफ हो गई। बेटा एक सवाल है हमारे पास, प्रूफ डेट, क्या प्रूफ करना है, कॉस टू थीटा प्रूफ करना है, cos square theta minus sine square theta, ये प्रूफ करना है। इसी तरह से टू थीटा को लेंगे हम, थीटा थीटा में ब्रेक करेंगे और सिंप्लीफाई करेंगे, रिजल्ट आ जाएगा। तो ये रिजल्ट आपको PDF जब आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा। इसका प्रूफ हम जो है वहाँ पे आपको करा देंगे कि कॉस टू थीटा को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, क्या ले लें कॉस टू थीटा को बताइए, कॉस टू थीटा को रिप्लेस कर लेते हैं कॉस ऑफ, मैं अभी करा देता हूँ थीटा प्लस थीटा में, तो बच्चों ये आ जाएगा कॉस फार्मूला अप्लाई करेंगे, cos theta cos theta my plus है तो minus, sine theta sine theta, cos cos से मल्टीप्लाई हुआ cos square theta, sine sine से मल्टीप्लाई हुआ साइन स्क्वायर थीटा। तो कॉस टू थीटा की जगह हम ये रिप्लेस करते आए हैं, ये बात प्रूफ हो गई, ठीक है। तो इस तरह से हमारी ये लेक्चर कंप्लीट हो गया। अपना ख्याल रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, आप पढ़ते रहिए, टाइम ज़रूर दें बेटा, रोज़ाना आप डेली तकरीबन वन आवर मैथमेटिक्स में दें और अपने लेक्चर को रिवाइज़ करें, हमारी वीडियो से हेल्प लें, इंशाल्लाह आप जो है वो फ़ायदा होगा। एक अच्छे मैथमेटिक्स के स्टूडेंट और इन फ्यूचर एक अच्छा मैथमेटिक्स, एक अच्छे इंजीनियर आप बनेंगे। अपना ख्याल रखें। Thank you.